हेलो फ्रेंड, जय श्री कृष्णा। Brijwasi Vyanjan फ्रॉम मथुरा में आपका स्वागत है। मैं हूँ सीमा पांडे।
आज मैं पनीर की सब्जी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपको पनीर पसंद है, मुझे उम्मीद है कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। पनीर की सब्जी बनाने के लिए मैंने पनीर लिया है। ये Homemade paneer है, इसको मैंने घर में ही बनाया है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूँगी। पनीर के पीसों को मैंने स्क्वायर शेप में काट लिया है इस तरीके से। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने चार टमाटर लिए हैं, इसको मैंने बड़ा बड़ा काट लिया है क्योंकि हमें इसका पेस्ट बनाना है। ये प्याज हैं, दो प्याज हैं, इसको भी मैंने बड़ा काटा हुआ है और दो हरी मिर्चें हैं, दस बारह लहसुन की कलियाँ हैं और एक इंच अदरक का टुकड़ा है, इसको भी मैंने बड़ा काटा हुआ है। इन सब का हम पेस्ट बनाएंगे। एक मैंने शिमला मिर्च ली है, इसको मैंने चौकोर साइज में काट लिया है और इसी तरीके से मैंने एक प्याज ली है, इसको भी मैंने चौकोर साइज में काट लिया है। और मैंने कुछ मसाले लिए हैं, ये खड़े मसाले हैं, इसमें मैंने दस बारह काली मिर्च, दो दालचीनी के टुकड़े और आठ दस लौंग लिए हैं, दो तेज पत्ते लिए हैं, दो मैंने लाल मिर्च लिए हैं साबुत, और ये साबुत धनिया है, आधा चम्मच जीरा और मैंने दो इलायची हैं बड़ी, इसको मैंने छोटा छोटा कूट लिया है। इन सभी मसालों को हम रोस्ट करेंगे। और मैंने कुछ ये मसाले लिए हैं, इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि मैंने हरी मिर्चें भी ली है तो अपने टेस्ट के अनुसार आप ले सकते हैं। और ये धनिया पाउडर एक चम्मच और आधा चम्मच किचन किंग मसाला। आप इसकी जगह गरम मसाला भी ले सकते हैं। और ये मैंने एक चम्मच नमक लिया है, आप टेस्ट के अनुसार थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं। ये सरसों का तेल है, आप अपनी पसंद के अनुसार कोई भी तेल ले सकते हैं। अब बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई ली है, गैस को ऑन कर दिया है और देखिए हमारी कढ़ाई भी गर्म हो गई है। इसमें मैं दो छोटे चम्मच सरसों का तेल डालूंगी। पहले हम अक्सर रेस्टोरेंट में जाकर के पनीर की सब्जी का ऑर्डर देते हैं, कभी कढ़ाई पनीर, मटर पनीर, लेकिन मैं आज बहुत ही easy तरीके से पनीर की सब्जी बना रही हूँ। आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए हमारा तेल गर्म हो गया है, इसमें मैं जीरा और खड़े मसाले डाल देती हूँ। इसमें काली मिर्च, लौंग। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, जिससे आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इस तरीके से तेज़ पत्ता, दालचीनी, साबुत धनिया, लाल मिर्च और हम कुटी हुई इलायची को डाल देंगे और इन सबको हम हल्का सा रोस्ट करेंगे। हम इन्हें मीडियम लो फ्लेम पर एक से दो मिनट के लिए ही रोस्ट करेंगे। और उसके बाद देखिए हमारे मसाले भुन गए हैं। अब मैं इसमें लहसुन को डाल देती हूँ। लहसुन को भी रोस्ट कर लेती हूँ हल्की आंच पर ही।
अगर आपको पनीर की सब्ज़ी बनाने का मेथड अच्छा लगे तो प्लीज़ औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। इस तरीके से देखिए हमारी लहसुन भी बन गई है। अब मैं इसमें अदरक, हरी मिर्च, इनको अच्छी तरह से रोस्ट कर लेती हूँ। मैं इस तरीके से पनीर की सब्ज़ी अक्सर घर में बनाती हूँ और सबको बहुत पसंद आती है। मुझे उम्मीद है कि आपको भी ज़रूर अच्छी लगेगी। इस तरीके से मैं इसमें प्याज डाल करके और अच्छे से रोस्ट करूँगी। आप इस तरीके से बनी हुई सब्ज़ी को रोटी पराठे के साथ साथ नान रोटी के साथ भी खा सकते हैं और आप बच्चों के टिफ़िन में भी रख सकते हैं। इस तरीके से हमारी प्याज भुन गई है। अब मैं इसमें टमाटरों को मिला लेती हूँ और इनको भी अच्छे से नरम होने तक हम पकाएंगे। मैं इसमें आधा चम्मच नमक मिला देती हूँ, जिससे हमारे टमाटर जल्दी से नरम हो जाएं। और इस तरीके से मिला करके मैं इसको एक दो मिनट के लिए ढक दूँगी। आप इस तरीके से बनी हुई सब्जी को कढ़ाई पनीर या पनीर की सब्जी कुछ भी कह सकते हैं। अब देखिए हमारे टमाटर नरम हो गए हैं। अब मैं इनको निकाल लेती हूँ प्लेट में, जिससे ठंडे हो जाए। उसके बाद हम पेस्ट बनाएंगे। सबसे पहले मैं इनको तेज़ पत्ताओं को अलग कर लेती हूँ और बाकी की सभी चीज़ों को हम प्लेट में निकाल लेंगे, जिससे ये ठंडे हो जाएं। अब मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है और इसमें हम बाकी का तेल डालेंगे और फ्लेम को हम मीडियम ही रखेंगे। देखिए हमारा तेल गर्म हो गया है। इसमें मैं जो हमने शिमला मिर्च और प्याज काटी थी हम उसको डालेंगे। और ध्यान रखना है हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, हमें थोड़ा सा ही क्रंची करना है। हमें विशेष ध्यान रखना है, हमें मीडियम लो आंच पर इसको एक दो मिनट ही पकाना है। अब हमारी प्याज पक चुकी है, मैं इसमें शिमला मिर्च को डाल देती हूँ। इस तरीके से बनी हुई सब्जी tasty के साथ साथ काफ़ी लाजवाब बनती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अब हमारी शिमला मिर्च भी पक चुकी है, क्योंकि हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। अब हम इसमें मसालों को डाल लेते हैं। इसमें हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, इन दोनों को मिला करके अच्छी तरह से चलाएंगे, जिससे हमारे मसाले भी पक जाएं। अब इसमें धनिया पाउडर भी डाल देती हूँ। अब हमारे टमाटर और प्याज जो अभी हमने फ्राई किए थे वो भी ठंडे हो गए। मैं उसका पेस्ट बना लिया है। देखिए काफ़ी स्मूथ पेस्ट बनाया है। मैं इसको भी मिला लेती हूँ इसमें और इस तरीके से मिला करके मैं अच्छे से इसको चलाऊंगी। देखिए हमारी ग्रेवी काफ़ी थिक नज़र आ रही है। मैं इसमें पानी मिलाती हूँ। हम इसमें आधा कप पानी मिलाएंगे इस तरीके से और इसको पकने देंगे। मैंने इसे मीडियम आंच पर पाँच मिनट पकाया है। देखिए अच्छे से बबल आ रहे हैं, ये हमारी सब्जी अच्छे से खोल रही है। मैं इसमें अब पनीर के पीसेस को डाल देती हूँ।
paneer के पीसेस को डाल करके हम अच्छे से चलाएंगे और एक बार चेक कर लेंगे कि हम ग्रेवी में पानी की आवश्यकता तो नहीं है। मैंने देखिए अच्छे से चला लिया है, मुझे पानी की आवश्यकता नहीं है। अगर आपको आवश्यकता हो तो आप थोड़ा सा डाल सकते हैं। इस तरीके से हम डाल करके इन मसालों को मिलाएंगे। इस तेज़ पत्ती को मैंने निकाला था, उसको भी डाल लेंगे और ये किचन किंग मसाला है, इसको भी मिलाऊंगी। अगर आप और ज़्यादा चटपटा खाना पसंद करते हो तो आप इसमें आधा चम्मच गरम मसाला और मिला सकते हैं। मैं बच्चों के हिसाब से बना रही हूँ, इसलिए मैं एक्स्ट्रा गरम मसाला अब नहीं मिलाऊंगी। अब मैं इसमें आधा चम्मच नमक मिला देती हूँ। ध्यान रखना है, नमक हमने पहले भी मिलाया था जब हमने टमाटर और प्याज को पकाया था। तो इस तरीके से मैं नमक मिला करके और इसको अच्छे से चलाने के बाद एक दो मिनट के लिए ढक दूंगी, जिससे मसाले इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएं। आप paneer की सब्जी किसी ओकेजन पर, त्यौहार पर या आप सब्जी खा करके बोर हो गए हो तो आप इस तरीके की सब्जी बना सकते हैं। अब चेक कर लेते हैं। देखिए हमारी सब्जी पक करके तैयार हो गई है। अब इसमें हरा धनिया डाल देते हैं और फ्लेम को बंद कर देते हैं। देखिए हमारी सब्जी रेडी हो गई है सर्व करने के लिए। अब मैं इसको बाउल में निकाल लेती हूँ। इस तरीके से आप kadhai paneer की सब्जी बनाइए, खाइए और खिलाइए। अपने अनुभव मेरे चैनल Brijwasi Vyanjan में शेयर कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ औरों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।